जय सीताराम दोस्तों, मैं वैद्य राजीव शुक्ला आज निर्गुंडी का एक विशेष महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहा हूँ। जिन पुरुषों की इंद्रिय शिथिल हो गई हो और यौवन शक्ति क्षीण हो चुकी हो, उनके लिए ये प्रयोग बहुत ही अच्छा सिद्ध हो चुका है। मैं कई लोगों में इसका प्रयोग कर चुका हूँ। तो दोस्तों देखते हैं, वे बताते हैं आपको कि जिन भाइयों के इंद्रिय शिथिल हो चुकी हों, उनके इंद्रियों में इसकी पत्तियों का लेप करने से इंद्रियाँ मजबूत हो जाती हैं और दृढ़ हो जाती है। और बात करते हैं यौवन शक्ति को बढ़ाने के लिए, तो दोस्तों यौवन शक्ति को बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग इस प्रकार करते हैं कि इसकी पत्ती को आप ले आइए और सुंठी सुंठी आती है तो पंसारी के यहाँ मिल जाएगी, सुंठी को ले लीजिए। 40 ग्राम निर्गुंडी 40 ग्राम सुंठी को लाकर उसको आप सम मात्रा में पीस लें। पीसने के बाद इसकी आठ पुड़िया बनाना है। आठ पुड़िया बनाने के बाद आपको सुबह सुबह गाय के दूध के साथ उसका सेवन करना है। तो दोस्तों देखेंगे कि कुछ ही दिनों में यौवन शक्ति आपकी परिपक्व हो जाएगी, आप दृढ़ हो जाओगे। और इसके बीच में आपको तेल मिर्चा खटाई का विशेष परहेज रखना चाहिए, हल्का सुपाच्य भोजन करना चाहिए जिससे आपको दिक्कत न हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें जिससे मेरा प्रोत्साहन बढ़े। धन्यवाद दोस्तों।